Hello students, welcome to Allen. जैसा कि बच्चों Brainstorm की डेली चैलेंजिंग जो सीरीज चल रही है, इसमें हम आपको डेली एवन क्वेश्चन दे रहे हैं। आप लोग उन क्वेश्चंस को सोल्व कर रहे होंगे। जो प्रीवियस क्वेश्चन दिया गया था, इस क्वेश्चन को भी आप लोगों ने सोल्व किया होगा। जिन बच्चों ने क्वेश्चन सोल्व कर लिया है वो बच्चे अपना क्वेश्चन मैच करें, और जो बच्चे उन्हें नहीं किया है वो देखें कि इस क्वेश्चन को किस तरह से सोल्व किया जाता है। तो चलिए बच्चों हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इस क्वेश्चन को किस तरह से सोल्व करते हैं। यहाँ क्या दिया हुआ है कि गिवन सीक्वेंस है x one, x two, x one thousand five तक, जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं, और एक्स वन, एक्स टू और जो ये एक्स वन थाउजेंड फाइव है इसका समय टू थाउजेंड टेन इसका सम दिया गया है। और हमें जो फाइंड करना है x one thousand five upon one sixty four and multiply by x twenty one की वैल्यू हमको पता करनी है। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। तो हमें क्या दिया हुआ है, इसको हम किस तरह से लिख सकते हैं, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं x one upon x one plus one, ये हमको गिवन है, equal to x two upon x two plus three equal to x three upon x three plus five equal to, और ये किसके इक्वल दिया हुआ है, x one thousand five upon x one thousand five plus two thousand nine, ये हमको गिवन है। इसको हम कैसे लिख सकते हैं बच्चों, x one plus one upon x one equal to x two plus three upon x two equal to x three plus five upon x three equal to, इसको हम क्या लिख सकते हैं, x one thousand five plus two thousand nine upon x one thousand five. अब इसको बच्चों हम के के एज्यूम कर लेते हैं, इक्वल टू क्या कर लेते हैं, के के इक्वल हम एज्यूम कर लेते हैं। अब जैसा कि बच्चों आप जानते हैं, क्या जानते हैं हम कि if A upon B equal to C upon D, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, A plus C upon B plus D. इसको हम इस प्रॉपर्टी का यहाँ पर यूज करने वाले हैं। अगर ऐसा रेशियो इक्वल हो तो हम उसको इस तरह से लिख सकते हैं। तो न्यूमिनेटर में क्या हो जाएगा बच्चों, न्यूमिनेटर में हमारे पास हो जाएगा k equal to x one plus one x two plus three x three plus five और लास्ट में कितना लिखा हुआ था बच्चों, x one thousand five plus two thousand nine, x one thousand five plus two thousand nine upon कितना आएगा, x one plus x two plus x three up to x one thousand five. इसको हम बच्चों रीअरेंज करते हैं तो क्या बनेगा ये, x one plus x two plus x three plus कहाँ तक जाएगा, एक्स वन थाउजेंड फाइव तक। ये तो इनको हमने एक तरह साथ अरेंज कर दिया और प्लस में कितना आएगा, one plus three plus five two thousand nine upon x one plus x two plus x three x one thousand five. अब इसको लिखें बच्चों तो हमारे को इसका सम दिया हुआ है, एक्स वन प्लस इसका कितना दिया हुआ है सम हमको two thousand ten, two thousand ten इसका सम दिया हुआ है, तो ये कितना बन जाएगा अपने पास टू थाउजेंड टेन प्लस ये हमारे पास एपी बन गई बच्चों, और एपी का यहाँ पर हम सम लिखेंगे तो इस पर एपी का हम सम लिखेंगे तो कितना लिख सकते हैं, ये तो डिनोमिनेटर में भी ऐसा का ऐसा ही आ गया बच्चों। यहाँ पर ये एपी बनी हुई है, पहले हम नंबर ऑफ टर्म्स निकालेंगे तो नंबर ऑफ टर्म्स कितनी आ जाएगा, n equal to two thousand nine minus one upon two plus one, तो कितना हो गया ये, कितना हो जाएगा one thousand four plus one equal to कितना आ गया वन थाउजेंड फाइव। ये हमारे पास कितनी आ गई, नंबर ऑफ टर्म्स आ गई। नंबर ऑफ टर्म्स आ गई तो इस सीरीज को अगर हम सम करेंगे तो इसका एस एन कितना हो जाएगा, n by two a plus l. इससे हम इसका सम निकालेंगे तो हमारे पास ये आएगा एन बाई टू करेंगे, एन यहाँ पर हम निकाल चुके हैं वन थाउजेंड फाइव है और ए प्लस एन करेंगे तो टू थाउजेंड टेन आएगा, तो कितना हो गया वन थाउजेंड फाइव का होल स्क्वायर। तो हम यहाँ पर लिख देंगे वन थाउजेंड फाइव का होल स्क्वायर। तो बच्चों इसको हम सेपरेट करें तो ये किसके इक्वल हो गया, one plus one thousand five whole square upon two thousand ten. Finally हमारे पास के की वैल्यू आ गई one plus one thousand five upon two, ये हमारे पास के की वैल्यू आ गई। अब बच्चों ये तो हम के की वैल्यू निकाल चुके हैं। अब हमें क्वेश्चन में क्या चाहिए था, क्वेश्चन में हमसे पूछा है one thousand five upon one hundred sixty four equal to x twenty one, तो एक्स ट्वेंटी वन यहाँ पर भी आ रहा होगा। अब एक्स ट्वेंटी वन यहाँ पर आ रहा होगा तो ये क्या चल रहे हैं टू एन माइनस वन, तो टू एन माइनस वन चल रहे हैं, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं बच्चों यहाँ पर, तो one plus one thousand five upon टू इक्वल टू कितना हो जाएगा, यहाँ पर हम लिखेंगे तो one plus forty one upon x twenty one. इसको हम सोल्व करेंगे तो one thousand five upon two equal to कितना आ गया, equal to forty one upon x twenty one. इसको इधर मल्टीप्लाई कर देते हैं अपन, तो one thousand five upon eighty two x one x twenty one equal to कितना हो गया वन। हमें चाहिए था वन थाउजेंड फाइव अपॉन टू से डिवाइड कर देंगे तो one sixty four x twenty one equal to one upon two. तो हमारा आंसर कितना होगा, point five will be correct answer. तो बच्चों आप लोगों ने सोल्व किया होगा और आपका भी यही आंसर आया होगा। जिन बच्चों ने नहीं किया उनको ये समझ में आ गया होगा। तो चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट चैलेंज की ओर, और ये रहा आपके लिए नेक्स्ट चैलेंज। थैंक यू बच्चों।